Very good morning to all my dear friends. मैं हूं Prashant Mavani. I hope you doing good. आज 22 अगस्त 2022 है, दिन है Monday. I am sure you all are doing great this morning. दोस्तों आज हमारे टेबल पर हैं पांच इंपॉर्टेंट टॉपिक्स। इसमें सबसे पहले हम बात करने वाले हैं पेटेंट्स के बारे में, कौन कौन सी चीज़ें भारत को करने की ज़रूरत है, will talk about it. Number two जो है ये पायनियर का एक आर्टिकल है। आपको पता होगा कि कुछ दिनों पहले हम बात कर रहे थे कि चाइना की एक स्पाई शिप जो है वो हम्बनटोटा में पार्क होने वाली है, डॉक होने वाली है, तो ये हो चुके हैं। और भारत का जो एक रिस्पॉन्स रहा वो कैसा रहा, क्या किया भारत ने, will talk about it. Spirited battle, ये द हिंदू का ये आर्टिकल है और मनीष सिसोदिया पर कुछ इल्ज़ाम लगे हैं, करप्शन के चार्जेस लगे हैं, तो will talk about it, not charges, इल्ज़ाम लगे हैं, एलेज्ड जिसको कहते हैं, right, means I am not saying कि चार्ज शीट अभी फाइल नहीं हुई है, you know what I mean. Okay, fight for survival, ये सोमालिया के साथ जुड़ा हुआ एक आर्टिकल है। मैप देखेंगे, हॉर्न ऑफ अफ्रीका, ये सारी चीज़ें। And number five, what next on data protection. Data protection bill जो है इसके बारे में विस्तार से चर्चा करेंगे। बहुत लंबा येट बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपको इस आर्टिकल में पढ़ने को मिलते हैं। सारे के सारे आर्टिकल्स जो हैं वो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है ऑफकोर्स। तो let's start with the first one, patent के बारे में बात करते हैं। दोस्तों भारत इनोवेशन को बूस्ट करना चाहता है, राइट। भारत जो है वो और ज़्यादा अच्छी फॉर्मल जॉब्स क्रिएट करना चाहता है और ये सारी चीज़ें हम किस पर्टिकुलर सेक्टर के माध्यम से करना चाहते हैं, that is startups. आपने देखा होगा सरकार की कितनी सारी स्कीम्स जो हैं वो स्टार्टअप्स को लेकर हैं। बड़े-बड़े प्रोग्राम में प्राइम मिनिस्टर और दूसरे हमारे मिनिस्टर्स जो हैं वो स्टार्टअप के बारे में बात करते हैं। और आज जब हम बात कर रहे हैं तो हमारा देश भारत जो है वो in terms of startup ecosystem दुनिया का थर्ड बिगेस्ट स्टार्टअप इकोसिस्टम है, राइट। तो काफ़ी अच्छा अचीव किया है, राइट। आज हम सबको पता है कि what is startup innovation नज़र आता है हमें हर जगह पर, तो ये अच्छी बात है। लेकिन हमारे देश में प्रॉब्लम क्या है, पेटेंटिंग जो है, आपने कोई नई चीज़ निकाली तो आप उसको पेटेंट करवाएंगे ना, फिर वही हो जाएगा कि आपने कोई नई चीज़ निकाली और कोई दूसरी कंपनी जो है वो आप ही की चीज़ जो है वो कॉपी करके उसको बेचने लगे, तो फिर आपका रिसर्च और सारी चीज़ें जो हैं वो पानी में गिर जाएगी, तो मैं उसके ऊपर पानी फिर जाएगा, you know. तो patent is very very important, लेकिन पेटेंट की प्रोसेस जो है वो उतनी ही फास्ट होनी चाहिए। ये जो आर्टिकल है दोस्तों, इस आर्टिकल में हमें कंपैरेटिव डेटा काफ़ी देखने को मिलता है और ये सारी चीज़ें जो हैं वो सामने इसलिए आई क्योंकि हाल ही में एक वर्किंग पेपर पब्लिश किया है prime minister's economic advisory council, जिसको हम कहते हैं पी एम ई ए सी। और आपके लिए एक प्रश्न है, बताइए पी एम ई ए सी जो है इसके हेड कौन है? तो ये आंसर जो है वो आपको कमेंट सेक्शन में पोस्ट करना है।
तो ये जो prime minister's economic advisory council जो है, तो इसने ये कहा है कि हमारे देश में जो पेटेंट्स ऑफिस हैं इसमें मैन पावर की ज़बरदस्त शॉर्टेज है, यानी कि बहुत ज़्यादा वैकेंसीज हैं। और बहुत ज़्यादा वैकेंसीज होने की वजह से क्या होता है कि पेटेंट की पूरी प्रोसेस जो है ये काफ़ी काफ़ी स्लो हो जाती है। हमारे देश में 858 एग्जामिनर्स हैं और 858 एग्जामिनर्स और कंट्रोलर्स हैं। ये 2020 का डेटा है कि हमारे पास सिर्फ इतने ही एग्जामिनर्स एंड कंट्रोलर्स हैं। अब आप चाइना का आंकड़ा देखिए 13,000 और यूएसए का आंकड़ा देखिए 8,000 एग्जामिनर्स एंड कंट्रोलर्स हैं। तो यू कैन इमेजिन कि उनकी प्रोसेस जो है वो हमसे कितनी ज़्यादा फास्ट होगी। हमारे देश में इनोवेशन का जैसे एक बूस्ट हमें देखने को मिला है as we all can feel, तो उसकी डिटेल्स में मैं नहीं जा रहा हूं, लेकिन 2016-17 में हमारे देश में 45,444 एप्लीकेशंस जो है वो पेटेंट के लिए की गई। 2021-2022 में यह आंकड़ा जो है वो इंक्रीज हो गया, 66,000 एप्लीकेशंस जो हैं वो की गई। ये आंकड़े काफ़ी इंटरेस्टिंग हैं, काफ़ी अच्छे नज़र आते हैं, but it is nothing when we compare ourselves with China. China में 15 लाख, 2020 में 15 लाख एप्लीकेशंस किए गए, यूएसए में 6 लाख एप्लीकेशंस किए गए for patents. You can imagine कि वहां पर रिसर्च एंड डेवलपमेंट और यूनिवर्सिटी के साथ एफिलिएशन गवर्नमेंट का, मैंने कई बार ये चीज़ आपको बताई है regular students, I am sure ये मैंने स्केच जब ड्रॉ किया आपको पता चल गया होगा। I am talking about this golden triangle, isn't it, कि एक तरफ रिसर्च एंड डेवलपमेंट जो यूनिवर्सिटीज़ में होती हैं, तो यहाँ पर रिसर्च एंड डेवलपमेंट होती रहे, गवर्नमेंट जो है वो यूनिवर्सिटीज़ का क्रिएशन करती रहें, सपोर्ट करती रहें, और इंडस्ट्री जो है ये यूनिवर्सिटी को फंडिंग और सारी चीज़ें प्रोवाइड करती रहें। तो ये एक सर्कल जो है, जब ये एक ट्रायंगल जो है वो बन जाता है और सारी चीज़ें जो हैं वो ऐसे फ्लो होने लगती हैं, तो इसका फ़ायदा ये गोल्डन ट्रायंगल बन जाता है और फिर नई नई चीज़ें जो हैं वो आपके देश में नए इनोवेशंस होते रहेंगे और इतनी वेल्थ जनरेट होगी आप इसको इमेजिन भी नहीं कर सकते। तो आज यूएसए इतना आगे हैं, the reason is research and development. Switzerland एक छोटा सा कंट्री है, बहुत ही छोटा देश है, लैंड लॉक्ड है, लेकिन स्विट्जरलैंड जो भी चीज़ें बनाता है आउटस्टैंडिंग टॉप क्वालिटी की चीज़ें। स्विस वॉचेस देख लीजिए आप, स्विस नाइफ देख लीजिए, स्विस कपड़े देख लीजिए। इनफैक्ट उनका जो डॉग है सेंट बर्नार्ड, वो भी दुनिया के अलग अलग देशों में उस ब्रीड को एक्सपोर्ट किया जाता है। तो ये सारी चीज़ें कैसे हुई? आफ्टर रिसर्च एंड डेवलपमेंट। और स्विस यूनिवर्सिटीज़ जो हैं, Zurich university and there are some other universities as well, दुनिया की टॉप यूनिवर्सिटीज़ में आते हैं, तो वहाँ पर वो गोल्डन ट्रायंगल उन्होंने क्रिएट किया। तो we can, this is just a small example, एक छोटा सा देश जो है अगर आर एन डी पर इतना फोकस करें, पैटर्न्स नई नई फाइल करता रहें, इनोवेशंस और ये सारी चीज़ें बूस्ट होती रहें, तो फिर भले ही छोटा देश हो, छोटी पॉपुलेशन हो, आप बहुत ही पैसे वाले बन सकते हैं, आपका देश जो है वो काफ़ी समृद्ध बन सकता है। ये चीज़ हमारे देश में भी पॉसिबल है।
तो research and development capabilities Indian academy Indian academia और इंडस्ट्री जो हैं, तो ये अभी हम बहुत ही इस ट्रायंगल की बात करें तो हमारे यहाँ पर ये ट्रायंगल का फॉर्मेशन जो है वो अभी इतना अच्छा नहीं हुआ है। अब एप्लीकेशन के डिस्पोज की बात करें, हमारे देश में 58 मंथ्स लगते हैं, जापान में 15 महीने लगते हैं, चाइना में 20 महीने और यूएसए में 21 महीने जितना एवरेज वक्त लगता है एक एप्लीकेशन को डिस्पोज करने में। तो यू कैन सी कि यहाँ पर कितना बड़ा डिले है। वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ऑर्गेनाइजेशंस 2020, 2010 2019 का जो डेटा है, ये डेटा ये कहता है कि भारत के लोग जो हैं, जो अब्रॉड रहते हैं, वो भी लगभग उतनी ही पैटर्न्स के लिए एप्लीकेशन करते हैं। हमारे देश में 1.2 लाख, तो विदेश में हमारे ही लोग जो हैं 1.07 लाख एप्लीकेशन करते हैं। हमारे देश में इतने लोग अप्लाई करते हैं, 13,670 पैटर्न्स अप्रूव होती हैं। फॉरेन में हमारे ही लोग जो हैं 1.07 लाख लोग एप्लीकेशन करते हैं और 44,000 अप्रूवल्स मिलती हैं। तो यहाँ पर देखिए again there is a big gap here in terms of quantity as well. तो PMEAC का पेपर यह कहता है कि हमें कुछ 2000 लोगों को हायर करने की ज़रूरत है और जितना जल्दी आप ये एप्लीकेशन जो है उसको जितनी जल्दी हम प्रोसेस कर लेंगे तो उसका फ़ायदा ये होगा कि तुरंत ही वो चीज़ जो है वो वो पेटेंट हो जाएगी, राइट। और हमारे यहाँ के इनोवेटर्स जो हैं वो फिर अब्रॉड नहीं जाएंगे, वो यहाँ पर ही इनोवेट करके यहाँ पर ही अप्लाई करेंगे और नई टेक्नोलॉजी जो है उसको जल्द से जल्द हम मार्केट में इंट्रोड्यूस कर पाएंगे। इसका ये फ़ायदा है। This gives other countries that quickly process patent applications and unnecessary advantage. क्या होता है कि हमारे यहाँ पर जब डिले होता है ना, तो दूसरे देशों को एक अननेसेसरी एडवांटेज जो है वो बैठे बैठे मिल जाए, उन कुछ नहीं किया, बस हम स्लो है इसकी वजह से वो और ज़्यादा फास्ट नज़र आते हैं। और अगर हमारे पास एक अच्छा स्टाफ है, राइट, पेटेंट ऑफिस में अगर वेल स्टाफ्ड है पेटेंट ऑफिस, अच्छी वैकेंसीज नहीं है और फुल कैपेसिटी में अगर काम कर रही है, तो हम भी ये ग्लोबली कॉम्पिटिटिव टाइमलाइन जो है उसको अचीव कर पाएंगे। 15-20 महीनों के अंदर हमारे यहाँ पर भी एप्लीकेशन जो है उसको क्लियरेंस मिल जाएगा। तो this is something that we need to do, right. ये जो PMEAC है इसने अपनी वैल्यूएबल जॉब की है, मीन्स अपना वैल्यूएबल इनपुट जो है वो दिया है, और अब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को इसको सुनकर समझकर एक्शन लेने की ज़रूरत है। और हमारी स्टार्टअप्स के लिए भी ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि जितना जल्दी उनको पेटेंट क्लियरेंस मिल जाएगा उतना ही जल्दी उनको फंडिंग भी मिल जाएगा, ताकि वो जल्द से जल्द जॉब्स भी क्रिएट कर पाएंगे और अपना बिजनेस जो है वो भी स्टार्ट कर पाएंगे, isn't it? तो it will be win win for the whole nation, startups, government के लिए, जॉब्स जनरेशन के लिए, हम सब के लिए, टैक्स पेयर्स के लिए, सब सभी के लिए it will be win win अगर हम ये जो हमारी पेटेंट वाली ऑफिस है तो उसको प्रॉपरली फिलअप कर दे तो। I hope things are clear. काफ़ी इंटरेस्टिंग आर्टिकल था, isn't it? Now let's move on to the next one. दोस्तों, आपकी स्क्रीन पर ये जो जाइगेंटिक शिप है इसका नाम है युआन वैंग 5। ये चाइना का एक रिसर्च वेसल है या फिर आप कह सकते हैं एक स्पाई शिप है, और काफ़ी ये न्यूज़ में है क्योंकि ये हम्बनटोटा में पार्क होने वाला था। Current Affairs के लेक्चर में भी हमने इसको डिस्कस किया था, एडिटोरियल एंड आर्टिकल analysis के लेक्चर में भी हमने इसको डिस्कस किया था। अब ये वाला आर्टिकल जो है दोस्तों, पे अटेंशन, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। भारत ने एक नया स्टैंड लिया है। अभी तक हमने न्यूज़पेपर्स में और अभी तक के आर्टिकल्स में हमने क्या देखा है कि ये नहीं होना चाहिए और हमें उनको यहाँ पर कन्फ्रंट करना चाहिए, ये सारी चीज़ें। लेकिन अभी का जो भारत का स्टैंड है इस पर्टिकुलर शिप को लेकर, ये ऑलरेडी डॉक हो गया। लास्ट वीक इसने हम्बनटोटा में डॉकिंग किया। डॉकिंग का मतलब होता है एक प्रकार का, जैसे हम कार पार्क करते हैं वैसे ये शिप जो है उसको डॉक किया जाता है। तो ये चाइना का रिसर्च वेसल वन वैंग 5 डॉक हो गया और भारत ने जो स्टैंड लिया ये काफ़ी इंटरेस्टिंग है। This makes this particular article very very important for your understanding. आप किसी भी जो इस सीरीज को फॉलो नहीं कर रहे हैं उन स्टूडेंट्स के साथ एक बार इस चीज़ को लेकर डिस्कशन कीजिएगा। आई बेट अगर उन्होंने इस आर्टिकल को नहीं पढ़ा है, नहीं पढ़ा होगा, जहां तक मेरी समझ है, ऐसा नहीं है कि किसी ने भी नहीं पढ़ा होगा, इट्स नॉट कि ये कोई सीक्रेट जगह से है, दिस इज फ्रॉम पायोनियर। लेकिन ज़्यादातर सीरीज़ में क्या होता है, सिर्फ एक ही न्यूज़पेपर पर फोकस किया जाता है। नाउ द थिंग इज, वो दिन जो है वो पिछले लगभग 6-7 सालों से चले गए हैं। Now you have to go through multiple newspapers और उसमें से जो बेस्ट आर्टिकल्स हैं और वो भी सिलेबस को ध्यान में रखते हुए, फिर आपको कौन सा पसंद आ रहा है, इंटरेस्ट है, that's that's not important. Examination के लिए क्या इंपॉर्टेंट है वो परख जो है वो होनी चाहिए। तो what I am saying is कि अगर आप उनके साथ डिस्कस करेंगे इस युआन वैंग 5 के बारे में, you will notice this thing कि वो उनकी जो डिस्कशन होगी वो थोड़ी एग्रेसिव होगी कि चाइना ने ये किया तो we should do this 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 this. लेकिन ये वाला आर्टिकल आप समझ लेंगे देन यू विल अंडरस्टैंड कि भारत जो है वो बहुत ही रिलैक्स्ड, भारत ने एक बहुत मैच्योरिटी के साथ इस पूरे इश्यू को हैंडल किया है। तो कोलंबो और बीजिंग यानी कि श्रीलंका और चाइना जो हैं, इन्होंने फाइनली ये डिसाइड किया कि ये शिप जो है वो डॉक करेगा और भारत ने अपने आप को ये जो नया नॉर्मल है, ये न्यू नया चेंज जो है, इसके साथ भारत ने अपने आप को एडजस्ट कर लिया है। श्रीलंका ने क्या किया, जैसे ही ये शिप जो है इसको एक अप्रूवल दे दिया, दूसरी साइड श्रीलंका ने बहुत ही अच्छी तरीके से, बहुत ही वाइस तरीके से, बुद्धिमत्ता से अदानी ग्रुप एनर्जी जो है तो इसके एक प्रोजेक्ट को प्रोविंशियल अप्रूवल जो है वो दे दिया है। ये 500 मिलियन का इन्वेस्टमेंट होगा by Adani green energy. Green energy की रिक्वायरमेंट श्रीलंका को भी है। You know के श्रीलंका में जो क्राइसिस हुई थी, याद आई? अब इस प्रकार से आपको चीज़ों को कनेक्ट करते जाना है। This is the reason मैं कहता रहता हूँ ना कि आपको रेगुलर रहना है इस सीरीज़ के साथ। अगर आप सीरीज़ के साथ रेगुलर रहेंगे, अनफॉर्चुनेटली मैं ही रेगुलर नहीं रह पाया क्योंकि तबीयत की वजह से, but now I am fit and fine. अब कोई ब्रेक जो है वो होपफुली नहीं होगा, होपफुली नहीं होगा, फिंगर्स क्रॉस्ड। तो वो जो चीज़ें जो हमने डिस्कस की थी कि श्रीलंका को कैसे भारत ने मदद की और फ्यूल के लिए एक अलग से क्रेडिट लाइन दी थी, याद है ना आपको? तो ऐसा देश जिसको फ्यूल बाहर से मंगवाना पड़ता है, अगर वहाँ पर ही कुछ ऐसे प्रोजेक्ट्स आ जाए और वहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होना स्टार्ट हो जाए, बड़ी क्वांटिटी में स्टार्ट हो जाए, तो वहाँ पर वो ईवी यूज़ करेंगे तो फ्यूल कम मंगवाएंगे, तो ऐसी सिचुएशन जो है वो उनके साथ कम होगी, इजंट it? तो श्रीलंका के लॉन्ग टर्म विजन, अब तो श्रीलंका, अगर आप श्रीलंका के प्रेसिडेंट हो, होते तो आप यही सोचते ना कि हम एनर्जी वाइज जो है वो सेल्फ सफिशिएंट हो जाए, ताकि ऐसी सिचुएशन कभी भी हमारे देश में ना हो कि पेट्रोल पंप में पाँच पाँच किलोमीटर की लंबी लाइन हो, लोग ईवी यूज़ करें। और हमारे, हम ट्रॉपिकल देश हैं तो भरपूर मात्रा में सन शाइन यहाँ पर है, तो we can produce more energy from solar energy, right. तो अदानी ग्रीन एनर्जी का ये जो विंड प्रोजेक्ट है, दो विंड प्रोजेक्ट्स हैं, एक मनार में है, एक और है पुनेरियन में। तो ये दोनों के दोनों नॉर्थ नॉर्दर्न रीजन में है, तो ये श्रीलंका के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है और भारत को भी खुश करने के लिए, भारत को भी हैप्पी रखने के लिए ये प्रोविंशियल अप्रूवल जो है वो दे दिया। तो श्रीलंका ने डिप्लोमेटिकली देखा जाए तो काफ़ी अच्छी तरीके से बैलेंस किया, चाइना को भी खुश रखा, भारत को भी खुश रख दिया। अब देखिए, ये जो चाइनीज शिप हैं इसके बारे में भारत को पता है कि वेस्टर्न नेवीज की जो चाइनीज शिप हैं वो भी इंडियन ओशियन में आती हैं, अलग अलग पोर्ट्स पर आती हैं। और क्यों आती हैं? रिप्लेनिश के लिए, पानी जो ड्रिंकिंग वाटर है उसके लिए, खाने पीने की चीज़ें, दवा, ये वो सारी चीज़ें जो हैं वो एक साथ, ऐसा नहीं है कि दो महीने के लिए शिप गई है तो दो महीने का सामान लेकर जाएगी, वो फ्रेश चीज़ें जो हैं वो लेती रहेगी। मेंटेनेंस, ये पेट्रोल फिलअप करना, ये सारी चीज़ें, फ्यूल फिलअप करना, ये सारी चीज़ें जो है छोटी बड़ी चीज़ें, वो वोयाज जो होती है, उसकी जर्नी जो होती है, तो उसमें बीच बीच में करती रहती है। तो चाइनीज शिप ने भी कुछ ऐसा ही किया है और भारत को इस चीज़ के बारे में पता है। चाइना के जो एम्बेसडर हैं श्रीलंका में, उन्होंने याद दिलाया, उन्होंने कहा कि 2014 में भी चाइना की ऐसी सर्वे शिप जो है वो कोलंबो में आई थी, तो क्या हमने कुछ आपके साथ गलत किया है? नहीं।
अब एक यूपीए का जो एरा था तो उस टाइम पर दिल्ली और वॉशिंगटन ने एशली टेलिस थीसिस, ये एक चीज़ है जिसको आपको थोड़ा याद रखना है। पीडीएफ को डाउनलोड करने के बाद ये वाला पॉइंट जो है वो थोड़ा पढ़ लीजिएगा आप, मीन्स एक दो बार ये एशली टेलिस थीसिस जो है इसको पढ़ लीजिएगा, आपको याद आ जाएगा। मीन्स मैं आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ कि व्हाट इज़ दिस. ये एशली टेलिस थीसिस में बेसिकली ऐसा है कि भारत सरकार और यूएसए की सरकार जो है वो मिलकर साउथ एशियन कैपिटल्स यानी कि साउथ एशिया के जो अलग अलग देश हैं, सार्क के आप देश पकड़ लीजिए, तो इन पर नज़र रखेगी एक प्रकार से। कैपिटल यानी कि सेंट्रल गवर्नमेंट पर नज़र रखेगी, नज़र इन द सेंस देखेगी कि किस प्रकार से कैसे किस देश के साथ क्या डिस्कशन हो रही है वो एक्सेट्रा, खास करके चाइना के साथ। तो ये चीज़ जो है जब से हमने स्टार्ट की है तो एक बहुत ही नेगेटिव पॉइंट ऑफ व्यू जो है वो चाइना का हमने ले लिया है कि इंडियन ओशियन में अगर कुछ करे और ख़ास करके वॉशिंगटन के साथ मिलकर थोड़ा ज़्यादा, इतना नेगेटिव नहीं लेकिन थोड़ा नेगेटिविटी की तरफ झुकता हुआ एक अप्रोच जो है ये एशली टेलिस थीसिस से देखने को मिलता है। लेकिन अब भारत जो है वो ऐसा नहीं करना चाहता है। भारत जो है उसको पता है कि इंडियन ओशियन जो है, इंडियन ओशियन में बहुत सारे चैलेंजेस हैं और इसमें वेस्टर्न डोमिनेंस जो है वो ना हो, दैट इज आल्सो इंपॉर्टेंट. देखिए यूएसए जैसा देश जो है एक महासत्ता, अगर एक बार आपने, अभी तक भारत ने कभी भी यूएसए के सोल्जर्स को भारत की धरती पर ऐसा कोई बेस बनाने के लिए नहीं दिया है। जो मिलिट्री बेस है उनका इराक में है, जर्मनी में है और कितने सारे देश में, 150 अलग अलग लोकेशंस पर है इस पृथ्वी पर। 150 लोकेशंस पर यूएसए के ऐसे नेवल बेसेस हैं या फिर आर्मी के मिलिट्री बेसेस हैं, लेकिन भारत में नहीं है। क्यों पता है? एक बार ये बेस बन गया उसके बाद आप कहें, क्या कह सकते हैं उनको कि कल से आप मत आना, कल से आप मीन्स ये बंद कर दीजिए और चले जाइए। It will not be possible at all. Means वो उनको निकालना इट्स लाइक लोहे के चने चबाने जैसा हो जाएगा। तो वेस्टर्न डोमिनेंस जो है वो इंडियन ओशियन में मीन्स चाइना का डोमिनेंस ना हो और वेस्टर्न डोमिनेंस ना हो, ये ही ये भी हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और इंडियन ओशियन के बारे में एक बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टेटमेंट जयशंकर साहब ने बताया है, will talk about it as we move on. Sri Lanka की बात समझ लीजिए, श्रीलंका एक छोटा देश है लेकिन श्रीलंका जेनेटिकली भारत जैसा ही है, फियर्सली इंडिपेंडेंट, अपनी आज़ादी जो है उसके साथ किसी भी, भले ही छोटा देश रहा लेकिन डरेगा नहीं है श्रीलंका, अपनी आज़ादी के साथ कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करेगा, राइट। स्ट्रेटेजिक ऑटोनॉमी को बरकरार रखने की हिम्मत रखता है ये देश, राइट। तो भारत को इसको फुल सपोर्ट देने की ज़रूरत है, जो हम देते भी हैं। और श्रीलंका के जो एक इम्पोर्टेंट लीडर हैं उन्होंने ये स्टेटमेंट दिया है कि China has never told us what the structure of our government should be. China ने कभी भी हमें ये नहीं कहा है कि हमें किस प्रकार की सरकार बनानी चाहिए। चाइना ने कभी भी श्रीलंका में कोई एनजीओज की स्थापना नहीं की और हमारे सरकार को डिस्टेबलाइज करने की आ, आ, कोई कोशिश जो है वो नहीं की है। और चाइना कुछ गिने चुने देशों में से एक है जिसने बुरे वक्त में श्रीलंका की मदद की, भारत ने भी मदद की थी। तो फ्यू कंट्रीज, देखिए यहाँ पर कहा है कि China is one of the few countries जिसने मदद की, और यही आशा है कि चाइना जो है वो आने वाले समय में भी श्रीलंका की मदद करेगा, ऐसा श्रीलंका के एक बहुत ही टॉप लीडर ने स्टेटमेंट, ऑफिशियल स्टेटमेंट ये दिया है। तो श्रीलंका का जो चाइना के साथ रिलेशनशिप है उसको हमें अप्रिशिएट करना पड़ेगा, we can not reject it. और यही चीज़ जो है, यही मैच्योरिटी हमें जयशंकर साहब के स्टेटमेंट में देखने को मिली। उन्होंने कहा कि Indian Ocean is not India's ocean, कि ये जो नोशन है कि Indian Ocean is India's ocean, ऐसा नहीं है, ये हमारी कोई ऐसा नहीं है कि हमारी संपत्ति है। इंडियन ओशियन जो है वो उन सारे देशों का, ये पूरी दुनिया का है, और ख़ास करके उन सारे लिटोरल देशों का, यानी कि वे सारे देश जो इंडियन ओशियन के साथ सटे हुए हैं, बॉर्डर शेयर करते हैं, तो उन सारे देशों का इंडियन ओशियन है। और पूरे रीजन पर इंडिया जो है वो एक्सक्लूसिविटी, अपना पूरा दावा जो है वो भारत क्लेम नहीं कर सकता। श्रीलंका को जिस प्रकार से आगे बढ़ना है, उनकी सोच समझ जो है उस प्रकार से वो आगे बढ़ेगा। तो ये जो श्रीलंका को लेकर उनका जो एक स्टेटमेंट आया है, भारत का जो स्टैंड है, it is a very very mature stand. और ये चीज़ जो है वो इंडिया और चाइना के बीच में जो कन्फ्रंटेशन है उसको थोड़ा कम भी करेगी। उन्होंने ये भी कहा है कि ये जो डॉकिंग हुई है हम्बनटोटा में, ये चाइनीज शिप की, ये फ्लैश पॉइंट बिल्कुल नहीं बनना चाहिए इंडिया और बीजिंग के बीच में, यानी कि ये एक नया झगड़े का स्वरूप ना ले, इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. ऐसा हम बिल्कुल नहीं चाहते, ऐसा हमने उन्होंने डायरेक्टली इनडायरेक्टली बता दिया है। और उन्होंने ये भी कहा कि चाइना अपनी ताकत के हिसाब से अपनी फुट फुटप्रिंट फुटप्रिंट को एक्सपांड करेगा और भारत अपनी ताकत से अपनी फुटप्रिंट जो है उसको एक्सपांड करेगा। तो जिसकी जितनी स्ट्रेंथ उस हिसाब से वो खेलेगा। जब हमारी शिप वियतनाम पहुंचती है, फिलीपाइंस पहुंचती है, जापान पहुंचती है, तो उस टाइम पर चाइनीज अखबारों में भी ऐसे डिस्टर्बेंस वाली कि भारत जो है वो अपने फुटप्रिंट को एक्सपांड करा है, हमें घेरने की कोशिश करा है, ये वो एक्सेट्रा, वो सारी चीज़ें वहाँ के भी राइटर्स जो हैं वो लिखते हैं। तो जय जयशंकर साहब ने जो एटीन्थ अगस्त को थाईलैंड में एक स्टेटमेंट दिया था, एशियन सेंचुरी उन्होंने कहा, और जब आप एशियन सेंचुरी की बात करते हैं ना तो उसमें चाइना भी आ जाता है। इसका मतलब यह है कहीं ना कहीं भारत का एक long term big picture vision ये है कि हम सारे देशों के साथ मिलकर काम करके तरक्की जो है उसको हासिल करना चाहते हैं, समृद्धि को हासिल करना चाहते हैं, अपने देश को डेवलप करना चाहते हैं, सारे देशों के साथ अच्छे रिलेशनशिप मेंटेन करना चाहते हैं, वॉर और ये सारी चीज़ें हम नहीं चाहते हैं। तो ये एक सूझबूझ वाली बात जो है वो भारत की एक्सटर्नल या फिर फॉरेन मिनिस्ट्री या फिर फॉरेन रिलेशंस, फॉरेन पॉलिसी में हमें इस आर्टिकल के माध्यम से इसकी गहराई जो है वो समझ में आती है। और दोस्तों सितंबर में, इसी साल सितंबर में वेस्टर्न पैसिफिक ओशियन में एक स्ट्रेटेजिक कमांड एक्सरसाइज होगी, राइट, वोस्टॉक 2022, ये रशिया के द्वारा कंडक्ट की जाती है और इसमें भारत की आर्मी जो है वो चाइना की आर्मी के साथ मिलकर पार्टिसिपेट करने वाली है। तो लेट्स होप कि सितंबर की इस एक्सरसाइज से ये जो एलएसी पर जो कन्फ्रंटेशन है, ये एक्सरसाइज के बाद ये कन्फ्रंटेशन जो है ये कम हो जाए या फिर ख़त्म हो जाए। दोनों देशों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये। I hope things are clear. आपकी स्क्रीन पर हैं Manish Sisodia. I am sure you know के he is deputy chief minister of Delhi. CBI ने ये इल्ज़ाम लगाया है uh, उन पर और कुछ फोर्टीन और लोग हैं, करप्शन का एक इल्ज़ाम है। एक्साइज पॉलिसी 2021-2022 जो दिल्ली सरकार ने निकाली, इसका इम्प्लीमेंटेशन जो है वो किया नेशनल कैपिटल टेरिटरी में। तो सीबीआई का कहना यह है कि इससे दिल्ली की सरकार जो है उनको अनड्यू एडवांटेज मिला है, यहाँ पर करप्शन जैसी कोई चीज़ है, ulterior motive of monetary gains, ये सारी चीज़ें इसमें नज़र आई हैं, राइट। मीन्स ऐसा सीबीआई ने अभी कहा है, अभी इन्वेस्टिगेशन होगी, देखते हैं आगे क्या होता है। We know it very well कि आप दिल्ली केजरीवाल का बैकग्राउंड क्या है, कैसे एंटी करप्शन के लिए आपकी आपका जन्म हुआ और फिर पंजाब में भी वो इलेक्शन जीते हैं, ये सारी चीज़ें आपको पता है। तो I am not going into too much details, main मुद्दे पर आ जाता हूँ। गुजरात, गुजरात में इस साल इलेक्शंस होने वाले हैं और आपकी एक धीरे धीरे लहर जो है वो यंगस्टर्स में नज़र आ रही है। बीजेपी के, अब बीजेपी हारेगी जीतेगी वो तो गुजरात के लोग तय करेंगे और राइट वोट्स तय करेंगे, लेकिन डिस्कशन में आप आ चुकी हैं। तो क्या ये एक गुजरात के इलेक्शंस, क्योंकि गुजरात को बीजेपी का गढ़ माना जाता है, राइट, तो यहाँ पर विक्ट्री, सिर्फ जीत जो है that is not important for BJP, यहाँ पर तो जबरदस्त जीत जो है दैट इज इंपॉर्टेंट. तो क्या ये इसी इलेक्शन की तैयारी अब से, मीन्स उस, उस इलेक्शन की वजह से ही ये सारी चीज़ें जो हैं वो इन रीजन्स में हो रही हैं, ये एक प्रश्न उठता है। आगे देखते हैं क्या है। आपको भी बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो एक्सप्लेन, आप इन द सेंस आम आदमी पार्टी की बात कर रहा हूँ, राइट, को भी बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो एक्सप्लेन करने की पड़ेगी। ये जो केस जो है वो उनके ऊपर फाइल हुआ है तो ऑफ कोर्स आप तो यही कहेगी कि सीबीआई का मिसयूज़ हो रहा है। uh, हमें भी पता है कि सीबीआई का कहाँ तक, कब तक, कैसे मिसयूज़ जो है वो हो सकता है। तो यहाँ पर कोई ऐसा नहीं है कि this is black, this is white, this is right, this is left, ऐसा कुछ नहीं है। We have to wait and watch. बस ये एक बड़ा टॉपिक है, आपको इसके बारे में इतनी चीज़ें पता होनी चाहिए कि ऐसा कुछ यहाँ पर हुआ है। जस्ट वेट एंड वॉच, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं एक बहुत ही इंटरेस्टिंग आर्टिकल की तरफ।
आपकी स्क्रीन पर दोस्तों देखिए, ये जो देश है इसका नाम है सोमालिया और इंडियन ओशियन का एक लिटोरल स्टेट है। As you can see here, यहाँ पर है गल्फ ऑफ एडन, एक छोटा सा देश है जिबूटी, इसके साथ अपनी बॉर्डर शेयर करता है। यहाँ पर एक छोटा सा दूसरा देश है इरिट्रिया, बहुत ही टाइनी देश है। And here you can see Ethiopia के साथ अपनी बॉर्डर शेयर करता है। और ये वाला रीजन जो है ना, ये मैं आपको बताऊंगा, एक और मेरे पास मैप है, जैसे हम आगे बढ़ेंगे will talk about it. एक और मैप है तो इसमें हम देखेंगे कि इसको हॉर्न ऑफ अफ्रीका क्यों कहते हैं, राइट। और इसका कैपिटल जो है इसका नाम है मोगादिशु। और uh, यहाँ पर आप देख सकते हैं इक्वेटर जो है वो यहाँ से पास होती है, ज़ीरो डिग्री की लाइन जो है वो यहाँ से पास होती है, not zero degree Celsius, what I am doing, zero degree right latitude की लाइन यहाँ से पास होती है ज़ीरो। तो ट्रॉपिकल रीजन, प्रॉपर जो ट्रॉपिकल कोर ट्रॉपिकल रीजन है वहाँ पर ये लोकेटेड है देश। और पायरेट्स के लिए काफ़ी, सोमालियन पायरेट्स का काफ़ी खतरा रहता है इंडियन ओशियन में। आ, तो ये चीज़ है। तो इतनी चीज़ें आपको समझ में आ गई। Now let's move on to क्या हुआ है सोमालिया में। देखिए, इसी साल अर्लियर दिस ईयर सोमालिया में पीसफुल ट्रांजिशन ऑफ पावर हुआ, राइट। लेजिस्लेटिव और प्रेसिडेंशियल इलेक्शंस जो हैं वो ख़त्म हुए, बहुत देरी के बाद ख़त्म हुए। देखिए, ये दुनिया के one of the poorest country के बारे में हम बात कर रहे हैं, सबसे मीन्स बहुत ही गरीबी है यहाँ पर, राइट, बहुत ज़्यादा गरीबी है। और will talk about it. तो तो इतना गरीब देश, अशिक्षा और सारी चीज़ें, मीन्स जितने भी प्रॉब्लम्स हैं, आप सारे पैकेज जो है पूरा आपको यहाँ पर देखने को मिलता है। तो ऐसे देश में इलेक्शन होना, वोटिंग होना, तो it's very difficult, isn't it. आज से सोचिए 75 इयर्स या फिर उससे भी पहले हमारे देश की जो सिचुएशन थी, वैसे ही सिचुएशन आज इस देश की है। फ्राइडे को क्या हुआ, मोगादिशु की जो एक I think हयात हयात में ही ऐसा हुआ है, एक होटल जो है वहाँ पे अपस्केल अच्छी एक टॉप होटल जो है, तो उसमें एक आतंकवादी हमला हुआ और अभी तक 20 लोगों की मृत्यु हुई, बहुत सारे लोग जो हैं वो इंजर्ड हो चुके हैं। अब वहाँ के जो प्रेसिडेंट हैं सोमालिया के, प्रेसिडेंट हसन शेख मोहम्मद, तो उनके लिए फाइनेंशियली, मिलिटरीली, आइडियोलॉजिकली जो वायलेंट एक्सट्रीमिस्ट्स हैं, जो आतंकवादी संगठन है, उनको हराना बहुत ही डिफिकल्ट है। आर्म्ड मिलिटेंट्स जो हैं इस होटल में घुस गए, उन्होंने कई सारे सिविलियंस को हॉस्टेज के तौर पर बंदी बना लिया और फिर 30 घंटे लगे, राइट, सिक्योरिटी पर्सनल ने धड़ाधड़ फायरिंग की और 30 घंटों का मिशन, तो you can imagine कि एक पूरा दिन ऊपर से 6 घंटे इतना वक्त लगा कि फाइनली ये जो हॉस्टेज सिचुएशन जो है वो ख़त्म हो गई।
अल शबाब, ये अल शबाब जो हैं ये एक अल कायदा एफिलिएटेड टेरर आउटफिट है और सोमालिया की जब भी बात आए आपको ऐसा प्रश्न भी पूछा जा सकता है, राइट, कि अल शबाब लिखा जाएगा मैच द फॉलोइंग टाइप के ए और बी के कौन सा ग्रुप जो है वो कहाँ पर है। बोको हराम, तो बोको हराम नाइजीरिया में है, अल शबाब जो है वो सोमालिया में है, राइट। तो इस प्रकार से आपको पूछा जाएगा। तारी, तारीख तालिबान, टीटीपी, अब उसमें तो पाकिस्तान है तो you know कि it is in Pakistan, लेकिन ऐसे कुछ ऑप्शंस मैं आपको दे रहा हूँ कि ऐसा पूछा जा सकता है। तो जस्ट रिमेंबर कि ये अल शबाब जो हैं ये सोमालिया में काफ़ी एक्टिव हैं और ज़्यादातर रूरल सोमालिया जो है वो तो यही कंट्रोल करता है ये अल शबाब, और सदर्न एंड सेंट्रल पार्ट्स जो है वो ये कंट्रोल करता है। 2020 का रिपोर्ट ये कहता है कि गवर्नमेंट से भी ज़्यादा रेवेन्यू जो है ये अल शबाब जो है वो कलेक्ट करता है, गवर्नमेंट से भी ज़्यादा। जस्ट इमेजिन कि आपके देश में एक ऐसा ग्रुप है जो सरकार से भी ज़्यादा पैसे कलेक्ट कर रहा है, तो सरकार कितनी वीक हो जाएगी। मैं सरकार के सामने एक स्ट्रॉन्ग एनिमी है, नियरली इम्पॉसिबल सा लगता है ऐसे ऑर्गेनाइजेशंस को हराना। और ये हॉर्न ऑफ अफ्रीका का एक देश है, पूरे हॉर्न ऑफ अफ्रीका को इन्फ्लुएंस करना चाहता है। अब आप देखिए यहाँ पर ये जो है ना, जो हमारा राइनोसेरस है, एक सींग वाला गेंडा, तो उसका जैसे सींग होता है वैसे यहाँ पर एक पूरा सींग देखने को मिलता है। तो इस पूरे रीजन को कहते हैं हॉर्न ऑफ अफ्रीका, राइट। ये लेजर पॉइंट आप देख रहे हैं, मैं बार बार इसी पर इसको घुमा रहा हूँ। इसमें ये जिबूटी आ गया, ये सोमालिया आ गया, ये सारे रीजन पर वो आ, अपना कब्जा जो है वो जमाना चाहते हैं ये अल शबाब जैसे ग्रुप। और आ, सोमालिया जो है इसको एक फेल्ड या फिर फ्रेजाइल स्टेट भी कहा जाता है। फेल्ड और फ्रेजाइल स्टेट यानी कि इसमें सरकार और बनाना ये सारी चीज़ें जो है वो नियरली इम्पॉसिबल सा है। Biggest international counter terror operations भी यहाँ पर हुए हैं। मोगादिशु पर कुछ मैंने फिल्में भी देखी हैं, आई थिंक यूएसए की एक फिल्म थी आ, कुछ साल पहले देखी है, लेकिन it was like operation Mogadishu या ऐसा कुछ नाम था उसका, और पूरा इसी चीज़ को लेकर था, ये सोमालिया को लेकर यूएसए ने काफ़ी कोशिश की लेकिन फेल हो गया इसको टेरर फ्री बनाने में। आपकी स्क्रीन पर ये जो तस्वीर है, इस व्यक्ति का नाम है जनरल सईद बारे। सईद बारे जो है इनकी रेजिम 1991 तक चली और 1991 ये he was basically dictator of Somalia. और uh, ये जनरल सईद बारे जो हैं ये 1991 में जब इसकी रेजिम कोलैप्स हुई उसके बाद सोमालिया की सिचुएशन ये हो गई कि सिविल वॉर हुआ और अलग अलग ग्रुप ने अलग अलग जगहों पर अपना अपना कंट्रोल बना लिया और फिर एक दूसरे के साथ गैंग वॉर जो है वो करने लगे और फिर अल शबाब आया और अल शबाब ने जनरली अब एक ज़्यादातर चीज़ें जो है वो अल शबाब, it's most one of the most powerful group as you can see.
तो सोमालिया को स्टेबल बनाने की काफ़ी कोशिश की गई, रीजनल और इंटरनेशनल इंटरवेंशंस भी की गए, लेकिन कोई सक्सेस जो है वो नहीं मिला है। और अल शबाब जो है वो अब बहुत स्ट्रोंग हो चुका है। अब देखते हैं कि आगे इसमें क्या होता है। अगर इस देश को पीसफुल बनाना है, राइट, तो इसमें और ज़्यादा ह्यूमैनिटेरियन सपोर्ट की ज़रूरत है, क्योंकि अभी वहाँ पर सीवियर ड्राउट्स होते रहते हैं, सूखा पड़ता रहता है, लोग भूखमरी और बहुत गरीबी और बहुत सारे इश्यूज जो हैं वो यहाँ पर हमें देखने को मिलते हैं। इसके अलावा मीन्स गरीबी के साथ साथ जैसे मैंने आपको बताया ना कि पूरा पैकेज है, तो जो इंटरनेशनल कम्युनिटी है, इंटरनेशनल कम्युनिटी को बहुत ही जनरसली सोमालिया को खाने पीने की चीज़ें और ये सारी चीज़ें प्रोवाइड करनी पड़ेगी। और स्टेट बिल्डिंग, स्टेट बिल्डिंग यानी कि सरकार की शक्ति को बढ़ाने के साथ साथ काउंटर टेरर ऑपरेशंस, ये दोनों चीज़ें साइड बाय साइड, कि अगर एक रीजन पर लेट्स से रीजनल जो कहते हैं ना एरिया डोमिनेशन स्ट्रेटजी, ये थोड़ी मिलिट्री टर्म्स में आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, उसमें क्या होता है कि इतना एरिया जो है वो कवर कर लिया, जो लेट्स से इतना एरिया है तो ये पूरा का पूरा एरिया टेररिस्ट के पास है, तो आपने इतना एरिया कवर कर लिया, तो अब इस एरिया को सिक्योर बना दीजिए, यहाँ पर पानी की फैसिलिटी ये सारी चीज़ें दे दीजिए, फिर और ज़्यादा एरिया को डोमिनेट कर लीजिए, फिर उसमें ये सारी चीज़ें, तो ऐसे ऐसे करके पूरा रीजन जो है वो धीरे धीरे करके डोमिनेट करते जाना है। तो ऐसा इंटरनेशनल कम्युनिटी की मदद से ही हो सकता है और साइमल्टेनियसली लोगों को खाने पीने की चीज़ें, एजुकेशन, हेल्थ, ये सारी चीज़ों की फैसिलिटी प्रोवाइड करनी पड़ेगी, तब जाकर सोमालिया जो है वो स्टेबल हो जाएगा। इसमें दस साल भी लग सकते हैं, पंद्रह साल भी लग सकते हैं, लेकिन ये एक बड़े लेवल पर इसकी शुरुआत जो है वो कर देने की ज़रूरत है। I hope things are clear to you. चलिए दोस्तों, आज का ये इंटरेस्टिंग आर्टिकल भी देख लेते हैं। डेटा प्रोटेक्शन बिल के साथ जुड़ा हुआ है। अब कुछ दिनों पहले हमने बात की थी कि जो डेटा प्रोटेक्शन बिल है, इसको पर्सनल डेटा प्रोटेक्शन बिल जो है उसको सरकार ने फाइनली विड्रॉ कर लिया है। लगभग पाँच सालों के एफर्ट्स जो हैं उसके बाद इसको विड्रॉ किया गया। क्विकली टाइमलाइन देख लेते हैं। अगस्त 2017 से लेकर जुलाई 2018 के बीच में 10 मेंबर वाली कमेटी जो है, जिसको हेड किया था सुप्रीम कोर्ट के एक रिटायर्ड जज ने, तो इसने ये पूरा बिल जो है इसको ड्राफ्ट किया। इस कमेटी में चार सीनियर गवर्नमेंट ऑफिशियल्स भी शामिल थे। ये बिल जो है फिर सरकार के द्वारा you know revise किया गया, कैबिनेट के द्वारा अप्रूव किया गया, फिर इसको पार्लियामेंट में 2019 में रखा गया। उसके बाद जॉइंट पार्लियामेंट्री कमेटी जेसीपी के पास दिया गया और फिर ये फिर से रिव्यू किया गया और इसको सबमिट किया गया दिसंबर 2021 में। तो ये इसकी एक प्रकार से पूरी जर्नी है।
इसकी शुरुआत कहाँ से हुई? जब justice K S Puttaswamy versus Union of India का जो प्राइवेसी वाला केस आया और जब जजमेंट आया तो फिर सरकार के पास कोई ऑप्शन नहीं रहा। सरकार को एक बिल लेकर आना पड़ा इंडिविजुअल्स प्राइवेसी जो है इसको प्रोटेक्ट करने के लिए, और फिर सरकार ने डेटा प्रोटेक्शन लॉ जो है उसको ड्राफ्ट करने की जो है वो शुरुआत कर दी। इस एक्सपीरियंस से हमें ये भी पता चलता है कि देखिए जुडिशियल जजमेंट होते हैं, उनकी एक लिमिटेशन होती है। क्यों? क्योंकि जब तक दूसरी दो ब्रांचेस, जो एक ब्रांच है जुडिशियरी है, एक है लेजिस्लेचर, एक है एग्जीक्यूटिव्स, तो जुडिशियरी ने प्राइवेसी वाला जजमेंट दे दिया, तो अब सरकार को एक बिल बनाना है और ये बिल जो है वो लेजिस्लेचर में रखना है, राइट, पार्लियामेंट में, और फिर पास करना है, लॉ बनाना है, लॉ के बाद उसको इम्प्लीमेंट करवाना है, तब जाकर कोई जजमेंट जो है वो फ्रूटफुल होगा, इजंट it? सरकार मीन्स जुडिशियरी ने तो प्राइवेसी वाला जजमेंट दे दिया और अच्छा दिया है, उसमें कोई विरोध नहीं है, राइट, लैंडमार्क जजमेंट है हमारे देश का, लेकिन उसका इम्प्लीमेंटेशन तब तक नहीं हो पाएगा जब तक दूसरी दो ब्रांचेस लेजिस्लेचर एंड एग्जीक्यूटिव अच्छी तरीके से काम ना करे। तो तो कहने का मतलब यह है कि the options of delay and dilution are always available, या किसी भी चीज़ को डिले और डाइल्यूट किया जा सकता है अगर दूसरी दो ब्रांचेस प्रॉपरली काम नहीं कर रही है तो। और आज के ज़माने में डिजिटल इकोनॉमी का इम्पोर्टेंस कितना बढ़ता जा रहा है और अलग-अलग जो प्लेयर्स हैं तो उनके इंटरेस्ट जो हैं वो काफ़ी अलग हैं, चाहे वो कोई राज्य की बात हो, देश की सरकार की बात हो, इंडस्ट्री की बात हो, एडवोकेसी एडवोकेसी ग्रुप की बात हो, तो डेटा प्रोटेक्शन को लेकर सभी के एक्सपेक्टेशन, सभी की इच्छाएं, सभी के एस्पिरेशंस जो हैं वो थोड़े बहुत डिफर करते ही हैं। फॉर इंस्टेंस डोमेस्टिक इंडस्ट्री जो है तो उनका कहना यह है कि अगर बहुत ज़्यादा कंप्लायंस होगा तो उनके लिए डिसएडवांटेज हो जाएगा, क्योंकि दूसरे देशों की कंपनीज जो हैं वो ऑलरेडी अब एक लेवल तक पहुंच गई हैं और स्टार्टिंग में उनको कोई कंप्लायंस ऐसी चीज़ नहीं थी, अब वो कंप्लायंस फॉलो कर रहे हैं, लेकिन अब वो इतने बड़े हो चुके हैं कि वो कंप्लायंस जो है उसको फॉलो कर सकते हैं। और हमारे यहाँ पर तो बर्थ से ही आपको ये सारे हर्डल्स देखने को मिलेंगे, तो फिर हम ग्रो कैसे कर पाएंगे। However, a law can also promote regulatory certainty. लेकिन एक लॉ अच्छा आ जाएगा तो फिर रेगुलेटरी सर्टेनिटी भी हो जाएगी। You will exactly know कि ए क्या है, बी क्या है, सी क्या है, डी क्या है, you know आपको रूल्स एंड रेगुलेशन सारी चीज़ें पता हो जाएगी, तो it is much easier to take proper decision. For the state, a law could limit intrusive data processing by state agencies, but it could also promote geopolitical, strategic and regulatory interest. सरकार के लिए, ये सरकारी एजेंसीज के लिए, फॉर एग्जांपल पुलिस जो है वो बैठे बैठे आपके व्हाट्सएप को हैक कर ले, हैक इन द सेंस कि क्या आप बातचीत कर रहे हैं, ऐसी चीज़ें भी नहीं होनी चाहिए। लेकिन इतना भी होना चाहिए कि अगर कोई सीरियस टेरर रिलेटेड क्राइम है, नेशनल इंपॉर्टेंस का कोई क्राइम है, तो फिर इनके पास एक्सेस भी हो। ऑफकोर्स सीनियर ऑफिशियल्स जो हैं उनके अप्रूवल्स और उसमें भी चेक एंड बैलेंस हम जो हैं रख सकते हैं। दूसरा फ़ायदा ये होगा कि अगर हमारे यहाँ पर रूल्स एंड रेगुलेशंस लॉज जो हैं वो टॉप नॉच होंगे तो दूसरे देश फॉर एग्जांपल यूरोपियन यूनियन के देश जो हैं वो हमारे साथ उनका बहुत सारा आउटसोर्सिंग वाला काम जो है वो हमारे पास आएगा, क्योंकि उनको पता है कि उनके और हमारे लॉज जो हैं वो सिमिलर हैं। Similarly individuals could benefit by restrictions on harmful data processing. क्या हमारे लिए भी अच्छा है कि हमारा डेटा जो है वो कोई भी इस्तेमाल करके उसका दुरुपयोग नहीं करेगा। जितने भी वर्जन्स आए, 2018 वाला वर्जन आया, 2019 वाला वर्जन आया, 2021 वाला जो जेपीसी वाला वर्जन है, तो सारे के सारे जो हैं वो अलग-अलग रहे अपने उनके लक्ष्य और नेसेसिटी और सारी चीज़ें जो हैं वो चेंज होती रही। The JPC recommended moving away from personal data protection laws through a law to govern the entire data data ecosystem. JPC का जो रिकमेंडेशंस आया, तो इस रिकमेंडेशन में पर्सनल डेटा प्रोटेक्शन से दूर जाना, लेकिन एंटायर डेटा इकोसिस्टम जो है तो इसको गवर्न करने की बात यहाँ पर हमें देखने को मिलती है। और सोशल मीडिया और दूसरी एंटिटीज़ पर और ज़्यादा ब्रॉडर रिस्ट्रिक्शंस जो हैं वो जेपीसी ने रेकमेंड किए। लेकिन दोस्तों अब सबसे अच्छी बात जो है वो ये है कि भारत सरकार ने ये सजेशन दिया है कि अब you know एक बिल सारी चीज़ों को डील नहीं करेगा, सरकार जो है वो पॉलीसेंट्रिसिटी पर काम करेगी, यानी कि अलग-अलग चीज़ों के लिए अलग-अलग laws and agencies. For example social media को हैंडल करने के लिए एक अलग डिपार्टमेंट, राइट, या फिर अलग एजेंसी, उसके अलग rules and regulations, personal data protection के लिए अलग एजेंसी, अलग ऑर्गेनाइजेशन। तो इससे क्या होगा कि वन साइज फिट ऑल जो है उसकी ज़रूरत नहीं है। We we can go for customization कि अलग-अलग चीज़ों के लिए, जैसे मैंने आपको बताया अलग-अलग लॉज। और हमने क्या किया कि जब हमने बिल बनाया तो European general data protection regulation को फॉलो करने के, now this is one of the best in the world, but the thing is implementation. Europe किसी चीज़ को इंप्लीमेंट करे और भारत कोई इंप्लीमेंट करे, उसमें बहुत बड़ा डिफरेंस रहता है ना। तो हमारे यहाँ पर वो कैपेसिटी नहीं है, ये सारी चीज़ें नहीं है, और फिर हम टफेस्ट लॉ को यहाँ पर इंप्लीमेंट या फिर one of the most holistic को इंप्लीमेंट करने की कोशिश करें, यहाँ का कल्चर अलग है, बहुत सारी चीज़ें अलग हैं। तो इस हिसाब से यूरोप वाला जो है वो उतना मीन्स उसमें से हम बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें ले सकते हैं, लेकिन हमें हमारे इंडियन कॉन्टेक्स्ट के हिसाब से चीज़ों को बनाने की ज़रूरत है। तो भारत सरकार जो है वो अब इस दिशा में आगे बढ़ रही है। तो लेट्स होप कि अब एक ट्रांसपेरेंट और मीनिंगफुल कंसल्टेशन सारे स्टेक होल्डर्स के साथ होगा और सरकार जो अलग-अलग डिपार्टमेंट्स और अलग-अलग लॉज बनाकर वन साइज फिट ऑल को फॉलो नहीं करेगी, तो I think it will become much easier as well कि अब इस बार जो है वो ये सारे इश्यूज जो हैं वो हम सॉल्व कर पाएंगे as far as data protection, social media handling, सरकारी एजेंसीज के पास कितने पावर्स रहेंगे, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। तो I hope things are clear, right. सारे के सारे आर्टिकल्स हमने आज बहुत अच्छे तरीके से समझे हैं। एंड आपके लिए एक प्रश्न है, हमारे देश की कोर्ट्स में कितने केसेस पेंडिंग हैं? As per law minister Kiren Rijiju Saturday को उन्होंने एक स्टेटमेंट दिया है, तो बताइए राइट, कितने केसेस पेंडिंग है? Stick your answer in the comment section. तो टोटल मैंने दो प्रश्न पूछ लिए, राइट, एक पीएम ईएसी वाला प्रश्न and this is the second one and that's everything. आप में से एक स्टूडेंट ने कमेंट सेक्शन में लिखा है कि सर इसके व्यूज क्यों कम है। The thing is there are millions of students out there, right, मैं मिलियंस कह रहा हूँ, दस लाख से भी ज़्यादा स्टूडेंट्स होंगे जिनको Curiously Education के एडिटोरियल एंड आर्टिकल analysis के बारे में बिल्कुल पता नहीं है। दोस्तों, आप ही वो लोग हैं जो उन तक इस वीडियो को पहुंचा सकते हैं। आप पहुंचाइए, फिर कोई और पहुंचाएगा, हम सब पहुंचाते रहेंगे, शेयर करते रहेंगे and it will grow. So you know, unity is strength. If you unite with us then we can definitely, all of us can fly. Thank you very much. God bless you all. Enjoy your day. Jai Hind.